दोस्तों देखिए ये कितने सारे मैंने प्लांट्स shopping करके लाई हूँ और ये बहुत ही मुझे सस्ते मिले हैं ये सारे प्लांट्स। इसमें हर वैरायटी के प्लांट है, हर सीजनल वाले जो जो भी विंटर सीजन के प्लांट है वो सब मैं लेके आई हूँ। देखिए इधर ये मेरा पॉली बैग में अभी रखा ही हुआ है, तो इसको भी अभी निकालूंगी मैं। आप लोग को इन सारे पौधों के प्राइस बताऊंगी। और ये जो पौधे हैं मेरे, ये बहुत ही सस्ते मुझे मिले हैं, तो इसलिए मैंने एक ही बार में सारा प्लांट्स उठा के ले आई हूँ। और भी वैसे तो हम गार्डनर्स लोग को जब भी जाते हैं तो दोस्तों प्लांट्स लिए बिना मन नहीं मानता है, लेकिन फिर भी देखिए मैं कितने सारे प्लांट्स लाई हूँ। बहुत सही सारा प्लांट्स आ गया है और इसमें कुछ शिमला मिर्च है, गुलाब है, बहुत सारे प्लांट्स हैं। तो सबके प्राइस आप लोग के साथ शेयर करती हूँ कि कौन सा प्लांट्स मुझे कितने में मिला है। एक एक करके मैं आप लोग को दिखाती हूँ। तो सबसे पहले ये देखिए, ये सारे प्लांट्स मैं निकाल के रख लेती हूँ, फिर आप लोग के साथ दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो प्लांट मैं आप लोग के साथ दिखा रही हूँ, जो मेरा आजकल सीजनल जो होता है सर्दियों के, वो ज़्यादातर ये है पिटूनिया। ये देखिए ये पिटूनिया, और पिटूनिया को ये मेरा तीस तीस रुपया का मिला है, एक एक मुझे मिला है। तो ये पिटूनिया के छः मैंने प्लांट्स लिए हैं। और ज़मीन में भी लगा हुआ जो था वो दस दस पंद्रह रुपया मिलते हैं, वो भी मैंने ढेर सारे लाए हैं। तो वो मैंने तुरंत ला के तुरंत रिपोर्ट कर दिया। लेकिन ये पिटूनिया जो मैंने लाई है ये अभी कुछ दिन बाद मैं शिफ्ट करूँगी, रिपोर्ट करूँगी, क्योंकि अभी कल ही मैं लाई हूँ तो इसको अभी इसी तरह रहने दूँगी, क्योंकि तुरंत कोई भी प्लांट्स को लाकर दोस्तों रिपोर्ट ना करें, नहीं तो वो डेथ कर जाते हैं, मर जाते हैं, सर्वाइव नहीं कर पाते हैं इन प्लांट्स को छोड़ के अकेले। तो इसलिए ये पिटूनिया मुझे थर्टी रुपीज़ में मिला है, तो ये सिक्स मैंने लिया है, ये छः लिया है। और दूसरा दोस्तों ये साल्विया मैंने लिया है। देखिए ये साल्विया का जो प्लांट है ये मैंने पाँच लिया है। ये मुझे सस्ते मिले तो, क्योंकि हमारे यहाँ तो महंगे मिलते हैं, इसलिए मैं मुझे इस बार सस्ते मिले हैं, तो इस बार मैं ज़्यादातर प्लांट्स एक ही बार में उठा के ले आई हूँ। तो देखिए पाँच मैंने साल्विया लिया है, ये भी मुझे थर्टी थर्टी रुपीज़ में मिले हैं और इसको पाँच मैंने लिया है। और इस सारे जितने प्लांट्स हैं वो बहुत ही हेल्दी प्लांट्स हैं। तो ये साल्विया लिया है मैंने थर्टी रुपीज़ में।
ये जितने भी मैंने कलर लिए हैं सब अलग अलग है दोस्तों। देखिए ये रेड कलर है, ये वाइट है और इसमें अभी निकले नहीं है कलर, तो इसलिए कलर नहीं पता चला है, लेकिन मैं नर्सरी वाले भैया से सब अलग अलग कलर लेके आई हूँ। तो ये साल्विया मैंने पाँच लिया है। और तीसरा दोस्तों ये देखिए दैंथस, दैंथस की कटिंग तो मैंने बहुत सारे लगाई हैं, पिछले साल की ही कटिंग मेरे पास थी, लेकिन फिर भी देखिए यहाँ चार मैं दैंथस लेके आई हूँ और ये चारों अलग अलग कलर है और जो मेरे पास है वो भी अलग अलग कलर है। तो ये मुझे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में एक मिले हैं, यानी हंड्रेड रुपीज़ में चार मुझे आ गए हैं। तो ये दैंथस का प्लांट मैंने लिया है। ये आप सेव करके भी गर्मियों में भी ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो ये चार प्लांट मैंने लिया है। और दोस्तों ये देखिए कलाडियम, ये कलाडियम दो मैंने लिया है और ये दो थोड़ा ये मेरा डल हो गया है, लाते वक्त थोड़ा टूट गया था तो थोड़ा डैमेज हो गया है दोस्तों, लेकिन अभी इसको मैं तुरंत रिपोर्ट कर दूंगी, नहीं तो ये मेरा सूख जाएगा प्लांट। तो ये भी मुझे थर्टी थर्टी रुपीज़ में मिला है, यानी सिक्सटी रुपीज़ में मुझे दो मिले हैं ये कलाडियम। और और दोस्तों यहाँ देखिए जेरेनियम सॉरी गजानिया, गजानिया भी मैंने चार लिया है और ये भी चार मुझे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में मिले हैं और पच्चीस पच्चीस रुपये में मुझे मिला। तो ये भी मुझे सौ में चार मिले हैं, हंड्रेड रुपीज़ में चार आ गए हैं। तो ये गजानिया चार लिया है मैंने और ये भी बहुत हेल्दी प्लांट है, देखिए सब में अच्छे अच्छे से ग्रोथ है इसकी। तो थोड़े ज़्यादा प्लांट हो गए थे तो लाने में सब इसकी पत्तियाँ जो है टूट रही थी झोले में रखने के बाद, तो इसको रिपोर्ट कर दूँगी तो ठीक हो जाएगा। तो ये चार मुझे मिला है हंड्रेड रुपीज़ में गजानिया। और ये दोस्तों देखिए ये बर्मीना, ये बर्मीना मुझे ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में मिले हैं, छोटे छोटे हैं लेकिन इसमें फ्लावरिंग हो रही है। तो ये भी चार कलर के हैं, देखिए एक रेड है, एक पिंक है, एक पर्पल है, एक वाइट है और ये मुझे अस्सी रुपये में चार आए हैं। तो ये भी बहुत ही अच्छा छोटे छोटे पॉली बैग में है और ये बहुत गुच्छे में फूल खिलते हैं, पूरे कवर कर लेता है फ्लावर लगाने के बाद। तो इसको ऐसे गमले में लगाना चाहिए जो थोड़ा फैला हुआ हो, क्योंकि ये पूरा फैल जाता है, जैसे पिटूनिया फैलता है वैसे ही ये भी बर्मीना फैलता है। तो ये बर्मीना मैंने चार लिए हैं। और दोस्तों देखिए ये पैंजी, पैंजी भी मैंने दो प्लांट लिए हैं और ये मुझे ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में मिले हैं, फोर्टी रुपीज़ में मुझे दो मिले हैं। और इसको भी अभी रिपोर्ट करूँगी कुछ दिन बाद, यानी दो चार दिन बाद ही सारी प्लांट्स को रिपोर्ट करूँगी। तो ये भी बहुत हेल्दी प्लांट्स है और इसमें मिट्टी भरपूर मात्रा में है। तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में मुझे आए हैं दो, यानी फोर्टी रुपीज़ में दो चार दो मिल गए हैं मुझे।
और अगला जो प्लांट है दोस्तों ये जेरेनियम का प्लांट, ये मैंने दो लिए हैं और ये मुझे ज़्यादा महंगे मिलते हैं हमारे यहाँ, तो ये अस्सी रुपये में एक मुझे आया है, एक सौ साठ रुपये में दो मुझे मिले हैं। तो दो मैंने ही लिया, ज़्यादा नहीं लिया है। और ये ये भी प्लांट जो है हेल्दी में है, लेकिन ये डिब्बे सहित है, पॉट सहित है, छोटे से पॉट्स हैं। दोनों प्लांट्स मेरे पॉट्स में ही है, इसलिए शायद थोड़े महंगे मिले हैं। तो ये दो जेरेनियम के प्लांट्स मैंने लिए हैं, एक ऑरेंज कलर का है, एक पिंक कलर का है, डीप पिंक है। और इसके जो फ्लावर हैं वो बहुत ही अच्छे हैं। ये देखिए एक खिल खिल के ख़त्म हो गया और इसमें अभी ले खिल रहे हैं। तो ये भी प्लांट्स हेल्दी हैं दोस्तों, और इसको भी मैं रिपोर्ट करूँगी कुछ दिन बाद ही। तो ये दो जेरेनियम मुझे एक सौ साठ रुपये में मिले हैं। और दोस्तों ये जो प्लांट है ये मैंने डॉग फ्लावर कह के लिया था, लेकिन ये डॉग फ्लावर नहीं है। देखिए डॉग फ्लावर जैसे ही इसके पत्तियां हैं, तो मैंने सोचा कि ये डॉग फ्लावर है, तो बाद में पता चला कि ये दूसरा प्लांट है। जब लेके आई तो देखिए इसके जो फूल खिले तो दूसरा ही तरह का है। तो ये मुझे ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ में मुझे मिले हैं चार, यानी अस्सी रुपये में मुझे चार हुए हैं। तो मुझे डॉग फ्लावर अभी नहीं मिला है, इसके बदले मैं डॉग फ्लावर ही लेना चाहती थी। लेकिन ये ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। देखिए छोटे छोटे से फूल खिल रहे हैं, ये भी जब फूल खिलेगा तो अच्छा ही लगेगा, लेकिन इसका मुझे नाम नहीं पता है दोस्तों। तो ये इसका क्या नाम है आपको अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो ये मुझे अस्सी में चार मिले हैं। ये भी फ्लावर बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारे रख दिए। और ये देखिए मैंने स्ट्रॉबेरी जो लिया है, स्ट्रॉबेरी चार मैंने पहले चार लिया था, बाद में छः और लिया, तो दस मैंने स्ट्रॉबेरी लिए हैं। देखिए ये पूरे दस लिए हैं और मुझे ये बहुत ही सस्ते मिले। मैंने थर्टी थर्टी रुपीज़ में मुझे एक मिला, जो कि मैं हर साल पैंतालीस रुपये या फिर पचास रुपये में एक लाती थी। और देखिए इस बार थर्टी रुपीज़ में मुझे मिला है, यानी तीस रुपये में। तो मैं दस उठा कर ले आई। और इन सब की मिट्टी जो बनाऊंगी वो अलग तरह से बनती है, क्योंकि पिछले साल की वीडियो में आप लोग देखा होगा कि मेरे स्ट्रॉबेरी कितने अच्छे हेल्दी थे और कितने ज़्यादा इसमें फल आए हुए थे। तो इस बार भी मैं दस उठा के लाई हूँ और फिर जाऊँगी नर्सरी तो फिर लाऊँगी। तो एक मुझे थर्टी रुपीज़ में मिला है और इस तरह दस मैंने लिया है। और दोस्तों देखिए ये एक कोलियस का प्लांट लिया है, ये भी मुझे थर्टी रुपीज़ में मिला है। मेरे पास कोलियस के बहुत सारे वैरायटी हैं, लेकिन जो जो कलर मेरे पास नहीं होता है और मिल जाते हैं तो मैं ले आती हूँ। तो ये देखिए पिंक कलर के शेड में नहीं था मेरे पास, तो मैं इसको उठा के ले आई हूँ। और ये मुझे थर्टी रुपीज़ में ये भी मिला है। ज़्यादातर प्लांट मेरे थर्टी रुपीज़ के ही हैं। तो ये कोलियस भी थर्टी रुपीज़ का है। और दोस्तों ये देखिए ये मैंने एक केले का प्लांट लिया है। आ, मेरे पास केले का प्लांट नहीं था, नीचे ज़मीन में लगा हुआ था, लेकिन आ, किसी कारणवश सारे प्लांट्स मेरे ख़त्म हो गए। तो ये ट्वेंटी सॉरी ये पंद्रह रुपीज़ में एक मिला है मुझे। बहुत ही छोटा प्लांट है लेकिन हेल्दी प्लांट है, तो इसको मैं लगा ही दूँगी। देखिए और ये केले का प्लांट मुझे लेना बहुत ज़रूरी था, तो मैं देखती हूँ कि ग्राउंड फ्लोर में लगाऊंगी या फिर गमले में। गमले में लगाना होगा तो इस तरह के ग्रो बैग में लगाऊंगी। देखिए यहाँ ग्रो बैग बड़े बड़े साइज़ के अठारह बाई अठारह के हैं, तो उसमें लगाऊंगी। तो ये मैंने पंद्रह रुपया में लिया है।
और यहाँ पर दोस्तों देखिए एक बटन रोज लिया है, ये बटन रोज है, इसमें बहुत सारी कलियाँ आई हुई हैं। ये हंड्रेड रुपीज़ में मुझे मिले हैं बटन रोज, इस पिंक कलर के हैं, बेबी पिंक कलर के, बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो हर साल मैं लगाती हूँ, हर साल मेरे ख़त्म हो जाते हैं बेबी बटन रोज। तो ये मैं हंड्रेड रुपीज़ में एक लाई हूँ। और यहाँ पर देखिए दो शिमला मिर्च मैं लाई हूँ, यहाँ एक और एक यहाँ है। तो ये दो शिमला मिर्च लेके आई हूँ, दोनों में बर्ड्स बन रहे हैं, देखिए फूल खिलने लगे हैं। और ये मुझे मिले हैं दस दस रुपये में, दस या पंद्रह रुपये में मुझे मिले हैं, यानी थर्टी रुपीज़ में मुझे दो मिल गए हैं। और देखिए ये हेल्दी प्लांट है, तो इसको भी मैं ग्रो बैग में ही लगाऊंगी। उधर जितने सारे ग्रो बैग हैं उस सब में वैसे ही मैं ग्रो बैग में लगाऊंगी। सब्जियां मैं सारी ग्रो बैग में ही लगाती हूँ। और एक मैंने यहाँ बॉन मिल लिया है। मैं हमेशा खुला बॉन मिल लेती थी, इस बार मुझे पॉकेट वाले बॉन मिल मिले हैं जो कि थोड़े महंगे हैं। ये डेढ़ सौ के आसपास है। ये वन फिफ्टी में मुझे ये एक के जी का बॉन मिल मिला है। तो देखिए यहाँ पर टू ट्वेंटी लिखा हुआ है, लेकिन वन फिफ्टी में मुझे ये मिला है। तो इसको बॉन मिल आप सारे फूलों के लिए वाले प्लांट्स के लिए बहुत ही अच्छा है होता है। तो ये मैं लाई हूँ डेढ़ सौ रुपये किलो में एक के जी। तो इस तरह दोस्तों देखिए कितने सारे मैंने shopping की है। और बहुत सारे shopping जो मैंने की थी वो चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ कि उसको रिपोर्ट कर दी थी। यहाँ देखिए दोस्तों ये छोटे छोटे पिटूनिया ज़मीन में लगा हुआ था, तो ये भी मैं लाई हूँ। तो ये मुझे दस दस रुपये में मिले हैं और ये बहुत सारे हैं। देखिए इधर भी मैं लगाई हूँ, ये सारे पिटूनिया हैं। तो पिटूनिया के बड़े प्लांट्स भी लाई हूँ ग्रो बैग में, और छोटे छोटे जो ज़मीन में लगा था वो भी मैं लाई हूँ। तो ये मुझे सस्ते मिले हैं तो मैं ले ली हूँ कि थोड़े बड़े हो जाएंगे तो इसको रिपोर्ट करूँगी। और इधर देखिए ये मेरा डहेलिया का प्लांट है, डहेलिया भी दस मैंने लिया है। अभी ये कम ही है, लेकिन मैं सबको एक ही में लगा दी हूँ दोस्तों, क्योंकि थोड़े ग्रोथ हो जाएंगे तो इसको रिपोर्ट करूँगी। और देखिए यहाँ सारे ये तीन गुलदाउदी मैंने छः गुलदाउदी लिया था। गुलदाउदी के प्लांट्स तो मैंने बहुत सारे लगाए हैं, लेकिन छः प्लांट्स मैंने ये ले लिया था देखिए। और इसकी सब में बर्ड्स बन रहे हैं। तो ये भी मुझे पंद्रह पंद्रह रुपये में एक मुझे मिला है। और इस सबको दो दो करके मैंने लगा दिया है। इधर गेंदे का प्लांट है, वो भी ज़मीन में लगा हुआ था, इन सबको भी मैंने लगाया है। तो ये सब दस दस रुपये में मुझे मिले हैं। ये देखिए यहाँ भी छोटे छोटे हैं, फिर यहाँ है। तो जहाँ जगह जगह मिला है वहाँ वहाँ मैंने लगा दिया है। इधर देखिए बिगुनिया का प्लांट मैंने दस रुपया में लिया था, तो दो बिगुनिया लिया था, यहाँ दोनों को लगा दिया है, क्योंकि ये सारी ज़मीन में लगे हुए थे तो लाकर तुरंत लगाना था दोस्तों, तो मैं वीडियो नहीं बना पाई उस समय। तो ये देखिए इतने सारे shopping की हूँ और अभी shopping करने से जी नहीं भरा है दोस्तों, फिर जाऊँगी तो फिर लाऊँगी। देखिए वहाँ भी मैंने ये आ, लिया है सारे प्लांट्स। तो इस तरह ढेर सारे shopping हो गई है फ्रेंड्स। इतने सारे shopping की हूँ, मेरी shopping कैसी लगी? अगर ये shopping पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन घंटी के साथ, और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय दोस्तों।